नमस्कार साथियों, मैं हूं अतुल अवस्थी और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि SSC GD 2023-24 में फाइनल सिलेक्शन की गारंटी लेकर मैं आया हूं। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में 80 नंबर है। मैं चाहता हूं कि दुनिया में जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने। नमस्कार साथियों, मैं हूं अतुल अवस्थी और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि SSC GD 2023-24 में फाइनल सिलेक्शन की गारंटी लेकर मैं आया हूं। क्यों? क्योंकि मेरे हाथ में 80 नंबर है। मैं चाहता हूं कि दुनिया में जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे, जिनके जवाब नहीं आते थे उनके सलाम आने लगे और तुम्हारा ऐसा वक्त बदले, ऐसा वक्त बदले कि नीम के पेड़ में भी आम आने लगे। तो दोस्तों ये बात बिल्कुल सही है और आपकी ये बात मैं सिद्ध करूंगा, क्योंकि रोज सोमवार से लेकर शनिवार मैं शाम छह बजे रीजनिंग और रात आठ बजे हिंदी, यानी अस्सी नंबर मेरे हाथ में, चालीस नंबर रीजनिंग, चालीस नंबर हिंदी। लेकिन फिर आपकी बात आती है कि सर हमें टॉपिक वाइज पढ़ना है, प्रीवियस ईयर पेपर आप सोमवार से शनिवार पढ़ाएंगे तो हम टॉपिक कब पढ़ेंगे? तो टॉपिक हर रविवार, हर संडे शाम को छह बजे रीजनिंग टॉपिक वाइज, रात आठ बजे सामान्य हिंदी टॉपिक वाइज, यानी हर संडे टॉपिक और मंडे से सैटरडे प्रीवियस ईयर पेपर की तबाही तैयारी कराने मैं आ रहा हूं। तो जुड़िएगा जरूर SSC adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर शाम छह बजे रीजनिंग के लिए, रात आठ बजे हिंदी के लिए। इंतजार रहेगा आपका। चलो अभी आवाज आ रही होगी, फिर से शुरू करें क्या? नमस्कार, प्रणाम, आदाब, जय हिंद। मैं अतुल अवस्थी और स्वागत करता हूं आप सभी का आज के इस सेशन में। दोस्तों मैंने आपसे यह कहा कि हर संडे, जैसे होता ना कि पूरी बॉडी जो है, मैं ऐसे इशारा कर रहा था ना तो मैं यही शब्द बोल रहा था कि पूरी बॉडी सोमवार से शनिवार previous year paper, previous year paper पढ़ते पढ़ते मन से यह भाव आने लगता है कि अतुल सर वो टॉपिक वाइज का पढ़ाएंगे, ठीक है ना, टॉपिक वाइज का पढ़ाएंगे। तो अब मेरे ख्याल से साउंड आ गया होगा, साउंड आ गया होगा तो एक बार बता दो।
ठीक है ना। चलो एक बार हमको बता दो कि साउंड आ गया है अब, ठीक है। हम भी एक बार चेक कर ले, नहीं पता चला पूरी रामायण खत्म हो गई, आप हमसे यही पूछे सीता किसका बाप था। हम्म, चलो आ गया, सब कुछ आ गया, सब कुछ सब कुछ क्लियर हो गया। चलो तो आज हम आप लोगों के लिए शुरू करेंगे आज फिर से कि आज हम आप लोगों को क्या क्या बताने वाले हैं। जो लोग भी मेरे साथ रेगुलर जुड़ रहे हैं और जितने भी लोग मेरे साथ रेगुलर जुड़ते हैं, मैं आप बता दूं आज मैं आप लोगों को लॉजिकल वेन डायग्राम पढ़ाऊंगा। लॉजिकल वेन डायग्राम आज से पहले ना तुम लोगों ने ऐसी नोट्स देखी होगी और आप लोगों को लगा होगा कि लॉजिकल वेन डायग्राम ऐसे भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, जो तो आज हम आप लोगों के लिए शुरू करेंगे आज परफेक्ट है, है ना, आवाज एकदम क्लियर है। तो चलो बात हम ये कर रहे थे कि जितने लोग मेरे साथ जुड़े आज एक टॉपिक पढ़ेंगे और खत्म हो जाएगा। आजकल जब भी तुम लोग रील चलाते हो तो एक एस्ट्रो नाम का ए, ए, एक होता है एस्ट्रोलॉजर, तुमको कई ठो आते होंगे जो यार ये लोग इतना बंडल, सोचो देश किस दिशा में जा रहा है, वो मेरा बॉयफ्रेंड छोड़ के मुझे चला गया है, बताइए बाबा जी हम क्या करें। मतलब इस इस तरीके का लोग ऐड दिखा रहे हैं। मतलब मेरे ख्याल से लगता है कि दुनिया भैया अब ये घोर कलयुग का पहला चरण शुरू हो गया है। गजब गजब है भाई साहब। मैं आजकल जैसे कभी भी, क्योंकि लेक्चर देखना होता है मुझे, मैंने आपको बताया कि मैं सबके लेक्चर सुनता हूं, तो जब ऐड आता है ना तो मुझे लगता है कि बाप रे बाप, आजकल वो एस्ट्रोलॉजर टाइप के कोई ऐप आने लगे हैं और उसमें ऐसा ऐसा चीज पूछते हैं, ऐसा ऐसा अंठी कंठी माला पहने रहते हैं, भगवान ही मालिक है। तो चलो फिर शुरुआत करते हैं। आज हम आपको शुरू करेंगे logical Venn diagram. Logical Venn diagram में क्या क्या पूछा जाता है, कैसे पूछा जाता है, वो सब कुछ आज हम चर्चा करेंगे। और ये याद रखना, हर संडे हम आपको टॉपिक पढ़ाएंगे और रगड़ के मिजाज से टॉपिक पढ़ाएंगे, उसकी टेंशन मत लेना। चलो अगर हम आपसे बोले, आज का लकी से पूछते हैं आज का थॉट ऑफ the day क्या है। लकी ने कहा कि अगर आप खुद में मजबूत हो तो असफलता आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अगर आप खुद में मजबूत हो तो असफलता आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। खुद में मजबूत होने का क्या है कि अब जो लोग रेगुलर मेरे साथ जुड़ते हैं, अब उनके लिए हम क्या कर दें, कहां कूद जाएं, कहां फट के मर जाएं। हमने सोमवार से लेकर शनिवार तक प्रीवियस ईयर पेपर रगड़ के बताया। संडे की भी छुट्टी नहीं ले रहा हूं। संडे को रोज शाम को छह बजे मैं आपको टॉपिक वाइज पढ़ाने के लिए तैयार हूं, जिसका ट्रीजर रोज आप देख रहे हैं कि Sunday Atul sir topic wise पढ़ाएंगे। इस बार तो मैं वेन डायग्राम पूरा खत्म कर दूंगा, आज की क्लास में वेन डायग्राम मैं पूरा खत्म कर दूंगा। लेकिन मैं एक चीज प्रॉमिस करता हूं, अगले संडे से तुम लोगों का नुकसान करना मैं शुरू कर दूंगा, क्योंकि अगले संडे जो मैं पढ़ाऊंगा वो ब्लड रिलेशन पार्ट वन पढ़ाऊंगा, उसके अगले संडे जो पढ़ाऊंगा ब्लड रिलेशन पार्ट टू पढ़ाऊंगा, और जिसने भी इस संडे क्लास छोड़ दी उसका अगला संडे नाश होना पक्का है। तो मैं बार बार कहूंगा, और जो जो ट्रिक मैं बताऊंगा तुम लोग खुद कहोगे कि सर आज तक मतलब इस तरीके से कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मैं सबको सुनता हूं तब मैं अपना लेक्चर लेकर आता हूं। और आज मैं लॉजिकल वेन डायग्राम पढ़ाने जा रहा हूं और मुझे बताना कि अतुल सर सही कह रहे थे कि नहीं।
शाम को छह बजे रीजनिंग SSC GD की लेकर चलता हूं, रात में आठ बजे सामान्य हिंदी लेकर SSC GD की चलता हूं। और मैंने आपसे बोला है कि जो भी लोग हैं कि सिलेक्शन दिला के मानूंगा, मेहनत कर सको तो बोलो। और अगर मेरे, मैं अभी पढ़ाने जा रहा हूं Logical Venn Diagram, और मात्र Logical Venn Diagram आज मैं पढ़ाऊंगा। जो तुम लोग देखते हो ना, ये गोला, ऐसे गोला, वैसे गोला, बिना सेंस के समझ में नहीं आता, बस हाँ सर इसका ये होना चाहिए। आज मैं तुमको बताऊंगा कि गोले बनते कैसे, इन गोलों का सेंस क्या होता है। आज कंप्लीट, आज के बाद तुम लॉजिकल डायग्राम पढ़ाना शुरू कर दोगे किसी को, ठीक है। और ये SSC GD का महापैक है जिसके बारे में आपको बताऊंगा। जिन्होंने ले लिया वो एक होता है ना जैसे दामाद वाली इज्जत, क्योंकि वो अब वो आ गए तो अब उनको किसी चीज के लिए मना नहीं। जितनी टेस्ट सीरीज बनेगी सब फ्री, अगले दो, अगले पूरे बारह महीने तक जितनी क्लासेस वो फ्री, जितनी किताबें बनेंगी वो सब फ्री। तो जो महापैक है वो हमारे लिए एकदम जैसे होता है ना, ये पाहु, पहुना होते हैं, हमारे लिए सबसे विशेष लोग होते हैं, जिनके लिए हम कुछ भी नई चीज बनाएंगे उनको जरूर मिलेगी। और ये वो लोग हैं जो हमेशा कमेंट करते हैं, thank you so much. और आप लोग अपने आप को यहाँ देख सकते हो। और यहाँ पे कुंत, कुंतर हैं, आकाश हैं, आर्मी है, और सारे बच्चे बहुत ही अच्छा कमेंट करते हैं, thank you so much. और चलिए फिर आज के सेशन की हम शुरुआत करेंगे। आज हम देख लेंगे कमेंट ऑफ the day, यानी सबसे प्यारा कमेंट कौन सा था। तो ये आनंद कुमार जी का आज मैंने कमेंट लिया है, इन्होंने बाईस घंटे पहले ये कमेंट किए थे। आनंद कुमार जी ने ये कमेंट किया है कि प्रणाम गुरुजी, आपसे पढ़कर मेरे मन को सुकून मिलता है और मुझे लगता है कि जब कोई भी रीजनिंग का पेपर मैं कर सकता, अब मैं कोई भी रीजनिंग का पेपर कर सकता हूं। मेरा स्कोर भी अट्ठारह उन्नीस पहले मैं अपनी सोसाइटी में अकेला ही आपकी क्लास करता था, अब तो मेरे सारे दोस्त आपकी क्लास करते हैं, लव you sir. और एक दूसरा कमेंट है किनका, दूसरा कमेंट है ये कुणाल शर्मा है, कुणाल शर्मा है, इन्होंने बाईस घंटे पहले कमेंट किया था कि सर मैंने यूट्यूब पर बहुत से टीचर से रीजनिंग की क्लास ली है, बट सर आपके पढ़ाने का तरीका बहुत अलग है, आप बहुत ही ट्रिक, बहुत ट्रिक बताते हो, लव you Atul. देखो जितने लोग सोचते हैं ना कि अतुल सर किसी दूसरे टीचर से अच्छा, कभी ऐसा हो ही नहीं सकता। मैं भी बाकी टीचर की जैसा ही पढ़ाता हूं, लेकिन मैं बाकी टीचर को सुनता जरूर हूं। कोई भी ऐसा रीजनिंग का टीचर नहीं होगा जिसे मैं ना सुनता हूं, असंभव है कि ना सुनता हूं, कोई ऐसा दिन नहीं जाता है। तो सबका मसाला मेरे पास मिल जाता है, ये ठीक है, लेकिन मैं सबसे अलग पढ़ाता हूं, सबसे अच्छा पढ़ाता हूं, ऐसा कुछ नहीं। मैं पढ़ाता हूं उन्हीं के जैसा हूं, लेकिन सारे टीचरों का थोड़ा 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 समावेश आपको अतुल अवस्थी के अंदर मिलता है। तो चले फिर शुरुआत करते हैं आज का logical Venn diagram. Logical Venn diagram शुरू करने जा रहा हूं और आज के बाद कभी दिक्कत नहीं होगी। जैसे तुम लोगों ने देखा ना कि प्रयागराज, उत्तर प्रदेश और भारत, इनका Logical Venn Diagram कैसे बनेगा। तो जो Logical Venn Diagram पढ़ते हो वो आज कंप्लीट टॉपिक वाइज में पढ़ाने जा रहा हूं। इसकी नोट्स बना लेना, कॉपी पेन लेके लिखना। अगर इसकी नोट्स चाहते हो तो सभी लोग टेलीग्राम चैनल पे आ जाना। सभी लोगों को टेलीग्राम पे मैं कंप्लीट पीडीएफ ये दे दूंगा जो आज मैं पढ़ाऊंगा। टॉपिक वाइज पीडीएफ आपको मेरे टेली कंपनी का टेलीग्राम जो ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप है उसमें आपको मिल जाएगा। चले शुरू करें।
चलो आज मैं आपको बताऊंगा लॉजिकल वेन डायग्राम की जब हम बात करते हैं तो उसके चार प्रकार होते हैं। आप लोग जब भी ये गोला वाला सवाल देखते हो ना कि सर इनमें इनमें ये ये गोला बन रहा है, इनमें इनमें ऐसा रिलेशन है, इनमें इनमें ऐसा ऐसा रिलेशन है, ये जो गोला बनता है इसे हम कहते हैं लॉजिकल वेन डायग्राम। यानी आप अपनी भावनाओं को जब गोले के माध्यम से दिखाते हैं तो उसे लॉजिकल वेन डायग्राम कहते हैं। एक बात यह याद रखना कि लॉजिकल वेन डायग्राम हमेशा केवल चार ही प्रकार का होता है। लोगों को लॉजिकल वेन डायग्राम की नोट्स मिलती ही नहीं है कहीं, लेकिन एक बात याद रखना, लॉजिकल वेन डायग्राम का हमेशा केवल चार प्रकार होता है। एक होता है यूनिवर्सल अफर्मेटिव, एक होता है यूनिवर्सल नेगेटिव, एक होता है पर्टिकुलर, एक होता है मिसलेनियस। इससे बाहर लॉजिकल वेन डायग्राम में ना आज तक किसी माई के लाल ने बनाया है और ना आज के आज के बाद कभी कोई भी माई का लाल इसके आगे बना सकता है, क्योंकि लॉजिकल वेन डायग्राम सिर्फ इन्हीं चार पार्ट में ही पूछा जाता है और आप इसी में कंफ्यूज हो जाते हो, सर इसका गोला हमने सही बनाया है। आज के बाद कभी गोला गलत नहीं होगा, मैं प्रॉमिस करता हूं। मैं एक एक समझाऊंगा। पहले यूनिवर्सल अफर्मेटिव, जब पूरा हिंदुस्तान एक साथ कह देगा यस सर क्लियर, अब हमें यूनिवर्सल अफर्मेटिव में कोई दिक्कत नहीं, अब हम पकड़ लेंगे। फिर यूनिवर्सल नेगेटिव, आज तुमको लगेगा कि बाप रे बाप इतना आसान है। बताओ शुरू करूं? शुरू करता हूं आज का लॉजिकल वेन डायग्राम का टॉपिक, और आज के इस टॉपिक को हमेशा मेमोराइज करके चलना। पहला यूनिवर्सल अफर्मेटिव। यूनिवर्सल अफर्मेटिव का डायग्राम कुछ इस तरीके से बनता है। बोले सर यूनिवर्सल अफर्मेटिव का मतलब क्या होता है? यूनिवर्सल अफर्मेटिव का मतलब होता है जब सारी चीजें एक दूसरे के अंदर समाहित हो। जैसे मैं बिना पापा के बेकार हूं, मेरे पापा मेरे दादा के बिना बेकार हैं। तो अगर कोई बोले कि अतुल सर, तो ये हो गए अतुल सर, लेकिन अतुल सर किसके सानिध्य में है? ये अतुल सर के पापा हैं, ये अतुल सर के पापा हैं, है ना। और फिर ये कौन है? ये अतुल सर के दादा हैं, ये दादा हैं। बोलो हाँ या ना। तो ये होता है यूनिवर्सल अफर्मेटिव। जब चीजें एक के अंदर एक के अंदर एक के अंदर एक हो या ऐसा भाव प्रकट करें, उसे हम यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं। याद रहेगा कि भूल जाओगे? इसे हम यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं। याद रहेगा कि भूल जाओगे? ठीक है ना। अब देखो, अगर हमने आपसे कहा कि भारत, इलाहाबाद और विश्व, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? ये यूनिवर्सल अफर्मेटिव है। आज के बाद कोई ऐसा पूछे कि यूनिवर्सल अफर्मेटिव कब है, तो जब बोलोगे दिए गए शब्द एक के अंदर एक के अंदर एक जैसा भाव प्रकट करें तो यूनिवर्सल अफर्मेटिव होता है। जरा देखो तो सारे लोग समझना, बताओ भारत, इलाहाबाद, विश्व में सारे लोग आंसर करो बेटा जी, जिनके हम जेठ लगते हैं रिश्ते में वो भी करो, हम लड़कों के जेठ लगते हैं। सोचो अगर मैंने कहा कि भारत, इलाहाबाद और विश्व, यानी इंडिया, इलाहाबाद और वर्ल्ड, तो हम ये कह सकते हैं कि जो इलाहाबाद है, यानी जो इलाहाबाद है, क्या है? इलाहाबाद है, ये कहां है? यूपी में है। कहां है? यूपी में है। और पूरा यूपी कहां है? इंडिया में है। अब बताओ किसी को यूनिवर्सल अफर्मेटिव में कोई दिक्कत?
किसी को यूनिवर्सल अफर्मेटिव में कोई दिक्कत? लोग कहते हैं हमको समझ में नहीं आता। पहले सारे लोग मुझे बोले यूनिवर्सल अफर्मेटिव में किसी को कोई दिक्कत? यानी ये हो गया इलाहाबाद, ये हो गया लाल वाला उत्तर प्रदेश और पीला वाला हो गया भारत। तो पूरा इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में, पूरा उत्तर प्रदेश भारत में। यूनिवर्सल अफर्मेटिव में किसी को कोई दिक्कत? एकदम ऐसे छान घोट के ऐसे पी जाओ बेटा, कुछ भी डाउट नहीं रहना चाहिए, एक सिंगल डाउट नहीं रहना चाहिए। सहमत हो मेरी बात से? सहमत हो मेरी बात से? मैं आगे चल सकता हूं? चलो आगे चलते हैं, एक और क्वेश्चन कराते हैं इसी का। मैंने बोला कि बताओ कक्षा, ब्लैक बोर्ड और स्कूल। मैंने आपसे बोला कक्षा, ब्लैक बोर्ड और स्कूल, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? अभी मैं बात कर रहा हूं सिर्फ यूनिवर्सल अफर्मेटिव की, यानी ऐसे शब्द आपसे बेटवा पूछे जाएंगे जो एक के अंदर एक के अंदर एक होते हैं, यानी ऐसा भाव प्रकट करते हैं जो एक के अंदर, इसे यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं। तो यूनिवर्सल अफर्मेटिव क्या? सुनो पहले, इधर आओ। उसने क्या बोला? बोले गुरुजी कक्षा, ब्लैक बोर्ड, स्कूल, यानी जो ब्लैक बोर्ड होता है वो जो क्या होता है, ब्लैक बोर्ड होता है, ये ब्लैक बोर्ड किसके अंदर होता है? बोले सर ये कक्षा के अंदर होता है। और ये सारी कक्षा कहां होती है? बोले सर सारी कक्षा स्कूल में होती है, यानी इसको यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं। यानी जब ऐसा भाव प्रकट हो जहां पे सारे जो सारे शब्द है एक के अंदर एक के अंदर एक आने लगे, तो उसे हम यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं, सार्वभौमिक सकारात्मक कहते हैं। याद रहेगा, पहला बताया है मैंने, पहला बताया है, चार प्रकार होते हैं बेटा जी, universal affirmative, universal negative, particular और मिसलेनियस, यानी चार होते हैं, इसके अलावा नहीं होते। समझ में आ गया? पहला समझ में आ गया, यूनिवर्सल अफर्मेटिव समझ में आ गया सबको? एक बार यस सर बोलो ना बेटा जी, गलत सही कुछ भी करो, यस सर बोलो ना। यूनिवर्सल अफर्मेटिव हो गया। चलो अगला देखते हैं यूनिवर्सल नेगेटिव। अगला क्या देखते हैं? यूनिवर्सल नेगेटिव यानी सार्वभौमिक नकारात्मक, यानी कभी भी कोई शब्द ऐसे दिए हो जिनका आपस में कोई मतलब ही ना हो, तो उनको कैसे दिखाते हैं? अलग अलग गोले में दिखाते हैं। यानी कोई तीन शब्द ऐसे दिए हो जिनका आपस में कोई मतलब ही ना हो, जैसे तीनों अलग अलग हैं, इनका आपस में कोई लेना देना ना हो, उसे हम क्या कहते हैं? यूनिवर्सल नेगेटिव कहते हैं। यूनिवर्सल अफर्मेटिव मतलब एक के अंदर एक के अंदर एक, यूनिवर्सल अफर्मेटिव बोलो हाँ या ना। और यूनिवर्सल नेगेटिव का मतलब कि तीनों का आपस में कोई रिलेशन ना हो। जब ऐसे शब्द दिए गए हो, कोई ऐसे शब्द दिए गए हो जिनका आपस में कोई संबंध ना हो, वहां पे यह डायग्राम बनता है। जैसे पहला सवाल देखो, हमने आपसे कहा हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट, हमने आपसे कहा हॉकी, फुटबॉल, क्रिकेट। अब हम आपसे पूछें, जल्दी से सोचो, hockey, football, cricket universal negative हुआ कि नहीं? तीनों अलग अलग खेल है, तीनों अलग अलग खेल है। <coughs> इसको बेटा सुनना, मैं बार बार कह रहा हूं, आज के बाद इस पृथ्वी पे कोई तुम्हारा नाम पूछेगा तो वो भूल सकते हो, लेकिन कभी वेन डायग्राम नहीं भूल सकते हो। यूनिवर्सल अफर्मेटिव समझ में आ गया, एक के अंदर एक के अंदर एक। यूनिवर्सल नेगेटिव मतलब तीनों का आपस में कोई संबंध ना हो। तो अगर कोई बोले हॉकी, तो हॉकी एक अलग खेल है बेटा, हॉकी एक अलग खेल है, यानी ये हो गया हॉकी, ठीक है। फिर ये हो गया फुटबॉल, बोले हाँ सर ये हो गया फुटबॉल, ये हो गया फुटबॉल, ये हो गया फुटबॉल, और फिर ये हो गया क्रिकेट, यानी ये तीनों अलग अलग खेल हैं।
बोलो याद हो गया? इसमें किसी को कोई दिक्कत? यानी इसे यूनिवर्सल नेगेटिव कहते हैं। बोलो ना बेटा जी, मैं बार बार कह रहा हूं गलत सही कुछ भी करो करो, ताकि वेन डायग्राम में यह हो कि हाँ सर वेन डायग्राम के जितने पैटर्न बनते सारे मैंने देखे। एक और दिखाता हूं, अगला दिखाते हैं जिसे हम यूनिवर्सल नेगेटिव का एग्जाम्पल मानते हैं कि लोहा सीसा नाइट्रोजन, लोहा सीसा नाइट्रोजन। तो यूनिवर्सल नेगेटिव का मतलब समझे कि इस डायग्राम को क्या कहा जाता है, ये डायग्राम कब बनता है? जब कोई तीन ऐसे शब्द हो जिनका आपस में कोई मतलब ना हो, और अगर कोई तीन ऐसे शब्द हो जो एक दूसरे के अंदर एक दूसरे के अंदर, जैसे भारत है, भारत कहां है, भारत कहां है, पृथ्वी में है, पृथ्वी कहां है, आकाशगंगा में है। तो इस तरीके से जब कोई एक के अंदर एक के अंदर एक पूछे तो ये यूनिवर्सल अफर्मेटिव होता है, ये याद रहेगा। अब जैसे हमने यहां पे पूछा, बेटा जी आराम आराम से पढ़ना, ये टॉपिक है, इसमें थोड़ा सा मुझे बताना, जैसे लोहा एक अलग एलिमेंट है, सीसा एक अलग एलिमेंट है, और नाइट्रोजन, नाइट्रो एक अलग एलिमेंट है, ये याद रखना, नाइट्रोजन एक अलग, अलग एलिमेंट है। तो अगर कोई यूनिवर्सल अफर्मेटिव पूछे क्या होता है, यूनिवर्सल नेगेटिव पूछे क्या होता है, तो इन दोनों में कोई दिक्कत है? कोई भी अगर लो मार्कर, अगर मैं कह दूं यार मैं आज क्लास नहीं ले पाऊंगा, जरा बच्चों को वेन डायग्राम पढ़ा दो, तो दो चीजें बता लोगे कि यूनिवर्सल अफर्मेटिव यूनिवर्सल नेगेटिव, दो ही चीजें पढ़ाई है अभी तक, बोलो हाँ या ना, ये पढ़ा लोगे? आगे चले, आगे चले, बोलो। अब हम बात करते हैं पर्टिकुलर। तीसरा आता है पर्टिकुलर। बोले हाँ सर पर्टिकुलर क्या होता है? जहां पे कोई तीन शब्द ऐसे लिखे हों या जहां पर कुछ शब्द ऐसे लिखे हों जो थोड़ा थोड़ा एक दूसरे से टच में आते हों, थोड़ा थोड़ा एक दूसरे से, पूर्णतः टच में ना आए लेकिन थोड़ा थोड़ा एक दूसरे के टच में आए, उसे पर्टिकुलर कहते हैं। यानी ऐसा डायग्राम बनाते हैं। यानी जब सीबीआई जांच होती है ना, तो जैसे मान लो कि जब कोई पासवर्ड लिखना होता है तो तीन व्यक्तियों का नाम अगर लिख के ऐसे गोला बना हुआ है, यानी ये तीनों कहीं ना कहीं, तीनों पूर्णतः एक दूसरे से संबंधित नहीं है लेकिन कहीं ना कहीं एक दूसरे से आपस में संबंध रखते हैं। तो बोले सर पर्टिकुलर का मतलब क्या हुआ? जो विशेष रूप से एक दूसरे के साथ रहे। तो पर्टिकुलर का मतलब होता है विशेष, जो किसी विशेष रूप से एक दूसरे के साथ है लेकिन पूर्णतः एक साथ नहीं है, किसी विशेष रूप से एक साथ है लेकिन पूर्णतः नहीं है, उन्हें पर्टिकुलर कहते हैं। बोले सर कैसे? जैसे इधर देखो, जैसे लेखक संगीतकार, अब मेरी बात जरा गौर से समझना, इस दुनिया का सारा लेखक, इस दुनिया का सारा लेखक संगीतकार नहीं हो सकता। सहमत हो मेरी बात से? यस और नो। इस दुनिया का सारा लेखक संगीतकार नहीं हो सकता, लेकिन कुछ लेखक संगीतकार भी होते हैं, जैसे हिमेश रेशमिया, कुछ लेखक संगीतकार भी होते हैं। पहले बताओ ये समझ में आया कि नहीं आया? यानी विशेष रूप से कुछ संगीतकार लेखक होते हैं, कुछ लेखक संगीतकार होते हैं। बोलो हाँ या ना? मैं धीरे धीरे समझा रहा हूं, समझने की कोशिश करो, टॉपिक वाइज में लपेट लिए जाओगे।
अगर मैं तुमसे कह रहा हूं कि पर्टिकुलर मतलब जो अगर तीन शब्द दे रखा है, इसका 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 बताओ कैसा संबंध है, तो अगर वो तीने, तीनों किसी तरीके से आपस में एक दूसरे से संबंध रखते हैं, जैसे दुनिया के कुछ लेखक संगीतकार होंगे, कुछ संगीतकार लेखक होंगे, और शिक्षक की बात करूं तो ये तीनों एक दूसरे का गुण रखते हैं। जैसे दुनिया के कुछ शिक्षक लेखक हो सकते हैं, दुनिया के कुछ शिक्षक संगीतकार हो सकते हैं, दुनिया के कुछ संगीतकार लेखक हो सकते हैं, दुनिया के कुछ संगीतकार शिक्षक हो सकते हैं, लेकिन सारे शिक्षक संगीतकार नहीं होंगे, सारे संगीतकार लेखक नहीं होंगे, लेकिन ये कुछ कुछ एक दूसरे का गुण आपस में रखते हैं, तो इन्हें पर्टिकुलर कहा जाता है या विशेष कहा जाता है। इन्हें पर्टिकुलर कहा जाता है या विशेष कहा जाता है। इसलिए कहता हूं कि आपको सुनने की जरूरत है। दुनिया अभी तक सोचती था लॉजिकल वेन डायग्राम तीन चीजें लिख दी और बताओ इसमें से कौन सा सही है, तो वो धावचूक में चलता था कि हाँ सर ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि जो लॉजिकल वेन डायग्राम है वो चार प्रकार का होता है। एक होता है universal affirmative, universal negative, particular और मिसलेनियस। तीन मैंने बता दिए, किसी को कोई तकलीफ? तीन मैंने बता दिए, किसी को कोई तकलीफ? तीन बता दिए, किसी को कोई तकलीफ इस तीन में? कमेंट बॉक्स में बोलो ना यार कि मुझे भी लगे कि हाँ सर आप बात सही कह रहे हैं। तीन चीजें बता दी, किसी को कोई दिक्कत? आगे आओ, एक और देता हूं जरा, ये देखो, शिक्षक, माता पिता और अभिभावक। अगर मैं आपसे कहूं कि क्या दुनिया का हर शिक्षक किसी का माता पिता है? दुनिया का हर शिक्षक क्या माता पिता है? दुनिया का हर शिक्षक क्या माता पिता है? बोले नहीं सर। दुनिया का सारा माता पिता अभिभावक है क्या? भाई बच्चे होंगे तब तो अभिभावक बनेगा। तो दुनिया के कुछ अभिभावक माता पिता हैं, दुनिया के कुछ, कुछ माता, कुछ माता पिता शिक्षक हैं, कुछ शिक्षक अभिभावक हैं। बोलो अभिभावक हैं। देखो गार्जियन में फर्क होता है। गार्जियन किसे कहते हैं कि जब पेरेंट्स टीचर मीटिंग होती है तो मम्मी पापा ना जाए, बड़ा भाई, बड़ी बहन, चाचा, मौसा, फूफा कोई भी चला जाए तो उसे गार्जियन कहा जाता है, है ना। तो हो सकता है इनके घर में ये माँ बाप तो हो अपने बच्चों का, लेकिन अभिभावक उन्होंने अपने बड़े लड़के को बना रखा हो। तो दुनिया का हर शिक्षक माँ बाप नहीं हो सकता, दुनिया के कुछ ही शिक्षक माँ बाप हैं। दुनिया के सारे माँ बाप शिक्षक नहीं हो सकते, कुछ ही माँ बाप शिक्षक होंगे। दुनिया का सारा अभिभावक माता पिता नहीं होगा। हो सकता है बड़ा भाई अगर, अ, आपका गार्जियन बना है तो इसका यह मतलब नहीं उसकी शादी हो गई वो भी माँ बाप बने, लेकिन दुनिया का कुछ अभिभावक शिक्षक हो सकता है। बोलो हाँ या ना। तो यह पर्टिकुलर हो गया। मैंने तीन चीज बताया, किसको लगता है कि रीजनिंग नहीं समझ में आती? मैं आपसे इसीलिए अपने पेड बैच में बुलाता हूं कि सारे चैप्टर में सीक्वेंशियल लगा देता हूं। अभी बताओ किसी को इन तीन चीजों में कोई दिक्कत हुई? मैं इस तरीके से क्लोज करके चलता हूं, इसलिए अतुल अवस्थी मैं बोलता हूं ना, और तुम लोग, तुम मेरे अंदर कई टीचरों की झलक देख रहे होगे, कई टीचर्स की झलक देख रहे हो, उन सबको सादर दंडवत प्रणाम करता हूं। अतुल अवस्थी को सुन लो, अतुल अवस्थी संगम है, हम प्रयागराज से हैं, हर टीचर का अंश मुझ में देखोगे। मैं बहुत अच्छा नहीं पढ़ाता, लेकिन सारे टीचर को सुन के अपने अंदर समाहित करता हूं, तो सबका मसाला तुमको मेरे पास मिल जाता है। तो ये बात समझ में आ गई, तीन चीजें बताई। अब तुम सोचो कि कौन कहता है कि रीजनिंग टफ है, मेरे, मेरे साथ समय तो बिताओ। पता हो गया। अगर मैं बोलूं लॉजिकल वेन डायग्राम कितने तरीके के होते हैं, बोले सर चार तरीके के होते हैं। यूनिवर्सल अफर्मेटिव, जल्दी जल्दी बताओ। यूनिवर्सल अफर्मेटिव सर ये है, यूनिवर्सल अफर्मेटिव। यूनिवर्सल नेगेटिव बोले सर ये है, बोले सर पर्टिकुलर, बोले सर ये है, है ना, जो विशेष रूप से संबंधित हो। तीनों समझ में आ गया है? बोल दे यार, पूरा अंडरवर्ल्ड देख रहा है, थू थू करवाओगे क्या अपने गुरुजी की? बोलो हाँ या ना। तीनों चीजें क्लियर करा दी। लव you to बेटा। आगे चले मिसलेनियस, आगे चले मिसलेनियस। आज तुम्हारा दिल खुश करके भेजूंगा, एक बार तो कहोगे कि सर आपने दिल खुश कर दिया। आगे चले, अंगूठे वाला बटन दबाओ, आगे चले, बोले हाँ गुरुजी। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं मिसलेनियस की। जो मिसलेनियस है ये याद रखना, मिसलेनियस के सात पार्ट होते हैं। मिसलेनियस के सात part, case one, case two, case three, case four, case five, case six, case seven, है ना। और ये बहुत आसान होते हैं, इसको समझना बहुत आसान होता है, ठीक है। अब हम आपको गोला दिखाएंगे, आप हमें परिस्थिति मैसेज करेंगे कि मतलब ये गोला देख के आपको क्या लगता है कि कैसे बन सकता है। जैसे मिसलेनियस का केस वन दिखाने जा रहा हूं, मिसलेनियस का केस वन, मिसलेनियस का केस वन ये डायग्राम कब बनेगा? मिसलेनियस में केस वन ये डायग्राम कब बनेगा? मिसलेनियस में ये डायग्राम कब बनेगा? अगर हम तुमसे कहें कोई ऐसा तीन चीज बोलो जहां पे ऐसा संबंध आए कि दो का आपस में रिलेशन ना हो लेकिन दोनों किसी तीसरे के अंदर हो, ऐसा कोई केस सोचो। मतलब अगर एग्जाम ऐसा सोच के देखो ना, ऐसा सोचो कोई ऐसे तीन शब्द बोलो जहां पर ये दोनों का आपस में कोई संबंध ना हो लेकिन ये दोनों किसी तीसरे के अंदर हो। जैसे अगर मैंने बोला, अगर मैंने बोला अभिनेता, मैंने बोला अभिनेता, अभिनेता और अभिनेता बड़ा सा बना दिया, इसी में बोल दिया सलमान, इसी में बोल दिया सलमान और इसी में बोल दिया आ, आ, अक्षय, इसी में अक्षय कुमार और सलमान खान। तो बताओ अक्षय कुमार सलमान खान दोनों के दोनों अभिनेता हैं लेकिन दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। तो बोलो समझ में आ गया? तो ये मिसलेनियस का केस वन है। यानी ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जो कोई दो ऐसे शब्द हो जिनका आपस में कोई रिलेशन ना हो लेकिन वो किसी तीसरे के अंदर दोनों समाहित हो, उसे हम केस वन कहते हैं मिसलेनियस का। याद रहेगा? समझ में आए? पहले अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो, आज जितने लोग आ चुके हो। सहमत हो मेरी बात से? अब आओ इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। कभी भी केस वन, मिसलेनियस का केस वन, ये डायग्राम कब बनता है? जब आपके पास कुछ ऐसा आ जाए, जैसे उसने बोला पेपर स्टेशनरी इंक, तो जरा समझना, ये बड़ी सी स्टेशनरी है, ये बड़ी सी स्टेशनरी है, ये बड़ी सी स्टेशनरी है, इस स्टेशनरी के अंदर पेपर है और इसी इसी स्टेशनरी के अंदर इंक है, यानी इनका आपस में कोई संबंध नहीं, लेकिन ये दोनों किसी तीसरे के अंदर है। जैसे तुमसे पूछा जाए दाल और तुमसे पूछा जाए चावल, और ये पूछ लिया जाए परचून की दुकान, ये परचून, ये परचून की दुकान, तो परचून की दुकान में दाल और चावल दोनों है, लेकिन दाल और चावल का आपस में कोई लेना देना नहीं, क्योंकि दोनों अलग अलग अनाज हैं, ये दोनों परचून के अंदर है। तो मिसलेनियस का केस वन समझ में आया कि नहीं आया? बताओ, मिसलेनियस का केस वन समझ में आया कि नहीं आया? मिसलेनियस का केस वन समझ में आया कि नहीं आया? अभी तक मैंने क्या क्या पढ़ाया बच्चा लोग? यूनिवर्सल अफर्मेटिव बोले सर ये वाला, यूनिवर्सल नेगेटिव सर ये वाला, पर्टिकुलर सर ये वाला, और मिसलेनियस का केस वन। मिसलेनियस का केस वन क्या है कि जहां कोई दो आपस में रिलेशन ना रखते हो, लेकिन ये दोनों किसी तीसरे के अंदर हो तो उसको इस तरीके से दिखाया जाता है, और यहां पे पेपर स्टेशनरी इंक ये सही हो जाएगा। नहीं समझ में आया? आप हमारा खून पीने के लिए स्वतंत्र है। समझ में आ रहा है तो मुझे एक बार बता दो, लेकिन आपसे हाथ जोड़ के निवेदन है, आपका टीचर हूं फिर भी हाथ जोड़ रहा हूं, गलत सही कुछ भी जवाब दो, यस सर नो सर बोलते रहो तो हमें भी समझ में आएगा। आगे चलते हैं, ये वाली व्यवस्था कब होगी? यानी कोई दो ऐसे हो जिनका आपस में कुछ संबंध हो, लेकिन वो दोनों किसी तीसरे के अंदर हो। ये केस टू है, यानी अंदर पहले ये क्या थे, ये दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं था, लेकिन किसी तीसरे के अंदर थे। अब इन दोनों का आपस में थोड़ा सा रिलेशन है, इन दोनों का आपस में थोड़ा सा रिलेशन है, लेकिन ये किसी तीसरे के अंदर है। पूछो कैसे, पूछो कैसे? जैसे मैंने आपसे ये बोल दिया ऐसा डायग्राम कि कुत्ता, जैसे क्या होता है, कुत्ता है, दुनिया का सारा कुत्ता पालतू जानवर नहीं है, दुनिया के कुछ ही कुत्ते पालतू जानवर हैं, कुछ ही कुत्ते क्या हैं, पालतू पशु हैं, कुछ ही कुत्ते पालतू पशु हैं, लेकिन चाहे पालतू पशु हो और चाहे कुत्ता हो, ये सब के सब, सब के सब पशु में आते हैं, ये सब कुछ पशु में आते हैं। तो ये डायग्राम ऐसे बनेगा। तो बताओ समझ जाओगे कि नहीं? सुनने से इंकार मत करना, नहीं तो पागल हो जाओगे। अगर उसने बोला कि केस टू बता रहा हूं, सेवन केस होते हैं, सात केस होते हैं मिसलेनियस में, दो केस समझा चुका हूं, केस वन केस टू, ये केस टू है। केस टू में कि जो गोले के दो दो लोग अंदर हैं, जैसे कुत्ता और पालतू पशु, दुनिया के सारे कुत्ते पालतू पशु नहीं होते, ठीक है ना, कुछ ही कुत्ते पालतू पशु होते हैं और वो दोनों के दोनों पशु होते हैं, ये कंफर्म है। बोलो बात सही है? बोलो बात सही है? बोलो समझ में आ रहा है तो एक बार यस सर बोलो ना कि हाँ सर क्लियर हो गया। केस टू क्लियर हो गया, केस टू क्लियर हो गया। तो ये कंडीशन कौन सी सही हो जाएगी? कंडीशन कौन सी सही हो जाएगी? यहां पे एक गोला और बना लो, इसके अंदर एक गोला ऐसे होना चाहिए, तीसरा सही हो जाएगा। एक गोला ऐसा होना चाहिए, तीसरा सही हो जाएगा। बोलो सहमत हो मेरी बात से? सहमत हो मेरी बात से? चलो अच्छा, ये कंडीशन कब बनेगी? ये कंडीशन कब बनेगी? ये कंडीशन कब बनेगी? सॉरी, ये कंडीशन कब बनेगी, जल्दी से सोचो। यानी कोई एक हो जिसका इसके साथ पूर्णतः संबंध हो, लेकिन इसका इससे कोई लेना देना ना हो।
अब जरा देखो, जैसे आपसे कोई बोले कि मान लो ये कोई अभिनेता है, ये कोई अभिनेता है, ये कोई अभिनेता है, अभिनेता है, ठीक है ना, और ये सारे के सारे अभिनेता अभिनय करते हैं, सारे के सारे नेता अभिनय करते हैं, यानी सीरियल करते हैं, चाहे नाटक में चाहे कहीं पे भी बोलो, और यहां पे डॉक्टर बोल दे, डॉक्टर बोल दे। अब बताओ दुनिया का सारा अभिनेता अभिनय करता है, लेकिन डॉक्टर का इन दोनों से कोई लेना देना नहीं, डॉक्टर का इन दोनों से कोई लेना देना नहीं। ये केस थ्री हो गया। तुम लोग भी बताओ ना, जैसे हाँ दूध है, दुनिया की हर गाय है, गाय है, दुनिया की हर गाय दूध देती है, दुनिया की हर गाय दूध देती है, लेकिन मुर्गी अलग हो जाए, मुर्गी अलग हो जाए। ये केस, ये देखो कई बच्चे आंसर दे रहे हैं, बहुत ही शानदार, बहुत ही शानदार। बोलो हाँ या ना। जैसे दुनिया का हर कुत्ता एनिमल है, बहुत ही शानदार बेटा, दुनिया का हर कुत्ता जानवर है, दुनिया का हर कुत्ता जानवर है, लेकिन मनुष्य अलग हो जाएगा। अब बताओ ये डायग्राम, ये केस थ्री हो गया, ये केस थ्री हो गया, यानी ऐसा डायग्राम तब बनता है जब ये सिचुएशन आती है। केस थ्री हो गया, बाउंस तो नहीं कर रहा, पहले बताओ सबको समझ में आ रहा है? अब जरा यहां पे देखो केस थ्री में एग्जाम में कैसे पूछेगा, तुमसे ऐसे पूछेगा कि बताओ न्यायाधीश, चोर और अपराधी का सही वेन डायग्राम क्या होगा। तो जैसे अभी हमने केस थ्री बताया वैसे ही बनेगा ना कि न्यायाधीश, चोर और अपराधी। तो अगर आपसे कोई पूछे तो दुनिया का हर चोर, दुनिया का हर चोर क्या है, दुनिया का हर चोर क्या है, अपराधी है। दुनिया का हर चोर क्या है, अपराधी है, लेकिन न्यायाधीश का इससे कोई लेना देना नहीं है, न्यायाधीश अलग हो जाएगा। पहले बताओ समझ में आ रहा है? एग्जाम में ऐसे आएगा तो कर लेंगे। तो दुनिया का हर चोर अपराधी है, लेकिन न्यायाधीश अलग हो जाएगा। बताओ सहमत हो मेरी बात से? बोलो सहमत हो मेरी बात से? मैंने अभी कितने केस बता दिए, बोलो कितने केस बता दिए, समझ में आ गया कि नहीं? यूनिवर्सल अफर्मेटिव पूरा पूरा, यूनिवर्सल नेगेटिव अलग अलग, पर्टिकुलर तीनों का आपस में थोड़ा थोड़ा संबंध हो, और case one, case two, case three, सात केस होते हैं, सात केस होते हैं। इसके बाहर एक सिंगल क्वेश्चन ना कभी जिंदगी में बना है और ना कभी जिंदगी में बनेगा, ये मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूं। बोलो समझ में आ गया कि नहीं आ गया? मैं प्रॉमिस करता हूं कि जितनी चीजें मैं बता रहा हूं उससे एक क्वेश्चन अगर बाहर बन गया, एक सिंगल क्वेश्चन, चाहे कैट का एग्जाम दो, सीजीएल का एग्जाम दो, बैंक का दो, आरबीआई का दो, रूरल रीजनल बैंक दो, दुनिया में कोई भी एग्जाम दो, एक क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा, मैं गारंटी के साथ, क्योंकि इसके अलावा कुछ होता ही नहीं, इसलिए इतना कॉन्फिडेंट होकर बोल रहा हूं। अगला चलते हैं, केस फोर, चौथा केस, तीन केस और बाकी है, बस काम खत्म। चौथा केस, जहां पर एक किसी के साथ कुछ, मतलब एक गोले का किसी दूसरे गोले के साथ थोड़ा सा संबंध हो और तीसरे का इन दोनों से कोई संबंध ना हो। जैसे इस तरीके का केस कब बनता है, जैसे आपसे बोला जाए दुनिया का हर तार तांबे का नहीं होता है, दुनिया के सारे तार तांबे के नहीं होते हैं, दुनिया के सारे तार तांबे के नहीं होते हैं, कुछ का, और कागज का इन दोनों से तो कोई लेना ही देना नहीं है। तो ये बात याद रखना, ये डायग्राम ऐसे बन जाएगा। तो दुनिया के सारे तार तांबे के नहीं होते हैं, दुनिया के कुछ ही तार क्या होते हैं? तांबे के होते हैं। दुनिया के कुछ ही तार तांबे के होते हैं और कागज का इनसे कोई लेना देना नहीं है। बताओ केस फोर समझ में आया कि नहीं आया? बोलो केस फोर समझ में आया कि नहीं आया? मेरी जिम्मेदारी रटवाने की, मेरी जिम्मेदारी रटवाने की। बोलो ये केस फोर हो गया। अब केस फाइव देख लेते हैं, केस फाइव देख लेते हैं। ये तो सभी लोग जानते हैं कि अगर हम ये कह दें कि ये पिता है, बोले हाँ सर ये पिता है, दुनिया का हर पिता पुरुष होगा, बोले हाँ सर दुनिया का हर पिता पुरुष होगा। कितना इंटरेस्टिंग है, पता नहीं तुम लोगों को इंटरेस्ट कैसे नहीं आता है। दुनिया का हर पिता पुरुष होगा। और डॉक्टर की बात करें तो दुनिया के कुछ ही पिता डॉक्टर होंगे, कुछ ही पिता डॉक्टर होंगे और कुछ ही पुरुष। दुनिया का सारा पुरुष डॉक्टर हो नहीं सकता, तो दुनिया का कुछ पुरुष डॉक्टर हो गया, दुनिया के कुछ पिता डॉक्टर हो गए। बोलो हाँ या ना? बोलो हाँ या ना? मुझे एक सिंगल बच्चा बोलो जिसको ना समझ में आ रहा हो। रगड़ के पढ़ाने की जिम्मेदारी मेरी है। तो अगर आपसे कोई बोले दुनिया का हर पिता पुरुष है, दुनिया के कुछ ही डॉक्टर पिता होते हैं, कुछ ही डॉक्टर पुरुष होते हैं, सारे डॉक्टर थोड़ी ना बाप बन गए। बोलो सहमत हो? और इधर एक एग्जाम में कैसे पूछेगा ये, जैसे देखो दुनिया की हर माता, दुनिया की हर माता महिला होगी, दुनिया की हर माता महिला होगी, ये कंफर्म है। दुनिया की हर माता महिला होगी, और लेकिन कुछ ही माता क्या होंगी, इंजीनियर होंगी, और कुछ ही, बताओ कुछ ही महिला इंजीनियर होंगी। बोलो सहमत हो कि नहीं मेरी बात से? तो हमारे हिसाब से ये आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा, चौथा बिल्कुल सही है। बाउंस तो नहीं कर रहा है ये Logical Venn Diagram का टॉपिक, और ओपन चैलेंज देता हूं, किताबें तो रखे होगे, आज पलट लेना, आज पलट लेना, और सारा यूट्यूब छान डालना, ऐसे किसी के पास Logical Venn Diagram देख लेना तो मुझे बताना। मैं बार बार कह रहा हूं, जितने आप टीचर्स को सुनते हैं सबका मसाला मेरे पास मिलता है, क्योंकि मैं सबको सुनता हूं। सारे टीचर पूजनीय हैं, तो मुझे लगता है कि कहीं कुछ ऐसा तो नहीं जो मैं छोड़ रहा हूं, इसीलिए मैं हर टीचर को सुनता हूं, चाहे किसी भी चैनल का हो। और मैं एक, मैं इकलौता ऐसा अध्यापक हूं जो पूरे के पूरे यूट्यूब पर यह बात स्वीकार करता हूं कि हर टीचर को सुनता हूं, तभी मेरे पास हर तरीके का मसाला मिलता है। तुम ये नहीं कह सकते अरे सर हम वहां ये पढ़े थे आपने हमें ये नहीं पढ़ाया, अरे सर हम वहां ये पढ़े थे हम, क्योंकि मैंने उनको सुना है, वो सब हमारे लिए, मेरे लिए पूजनीय है। वो तो टीचर है, मैं तो अभी बालक हूं, तो मैं अभी सीख रहा हूं, तो इसीलिए आपको सारे मसाले मेरे पास मिल जाते हैं। बोलो सहमत हो मेरी बात से? ये आपको समझ में आ गया? दुनिया की हर माता महिला होगी। अभी तो प्रैक्टिस कराऊंगा, अभी तो प्रीवियस ईयर पेपर कराऊंगा, परेशान नहीं होना, अभी तो प्रीवियस ईयर पेपर कराऊंगा मैं। आगे चलते हैं, ये वाली कंडीशन कब बनेगी? चलो ये वाली कंडीशन हम बता देते हैं। ये कंडीशन तब बनेगी जब ये बोल दे नर पिता बच्चे, दुनिया का हर पिता नर ही होगा, मादा कभी पिता नहीं बन सकती है। दुनिया का हर पिता नर होगा, ये बात याद रखना। और कभी बच्चे अभी पिता नहीं बन सकते क्योंकि वो बच्चे हैं अभी। बच्चे कभी पिता अभी नहीं बन सकते क्योंकि वो बच्चे हैं। बच्चा, उसे पिता बनने के लिए पूरा नर होना पड़ेगा, पूरा उसकी शरीर विकसित होनी पड़ेगी। लेकिन दुनिया का हर पिता पूर्णतः नर हो चुका है, उसके अंदर पौरुष आ चुका है, उसकी शरीर डेवलप हो चुकी है। और अगर बच्चों की बात करें तो दुनिया का हर बच्चा पिता नहीं है, दुनिया का कुछ बच्चे नर होंगे। जो होता है ना कि जो बच्चे अभी बड़े हो गए या कुछ है ना, लेकिन वो पिता नहीं है। पिता बनने के लिए पूरी चरम सीमा पर आपकी बॉडी सपोर्ट करनी चाहिए, ठीक है ना। आगे चलते हैं, हाँ, ये हो गया लास्ट, ये लास्ट आ गया। जैसे अगर हमने बोल दिया लाल, हमने बोल दिया लाल, अब लाल कपड़ा भी होता है और लाल फूल भी होता है। अब ये बताओ दुनिया का हर फूल लाल होता है? हमको बताओ दुनिया का हर फूल लाल होता है? मतलब ये सब कुछ तुम जानते हो, लेकिन कहते हो अच्छा हाँ यार ये भी तो बात सही है, दुनिया का हर फूल लाल होता है। ऐसा बात सही है क्या? नहीं, दुनिया के कुछ ही फूल लाल होते हैं, दुनिया के कुछ ही कपड़े लाल होते हैं, दुनिया के कुछ ही कपड़े लाल होते हैं, दुनिया के सारे कपड़े लाल नहीं होते हैं, दुनिया के कुछ ही फूल लाल होते हैं। बोलो सहमत हो कि नहीं मेरी बात से? बोलो सहमत हो कि नहीं मेरी बात से? तो अगर इसी तरीके से आपसे यहां पे बोला जाए कि लड़का लड़की विद्यार्थी, तो हम विद्यार्थी को बीच में रखेंगे, ये हो गया विद्यार्थी, ठीक है ना। अगर ये विद्यार्थी हो गया तो विद्यार्थी जो लिखा हुआ है इसमें कुछ लड़का विद्यार्थी है और कुछ लड़की विद्यार्थी है। दुनिया का हर लड़की विद्यार्थी नहीं है, दुनिया के हर लड़की विद्यार्थी नहीं है, दुनिया का हर लड़का विद्यार्थी नहीं, दुनिया के हर लड़की विद्यार्थी नहीं है, दुनिया का हर लड़का विद्यार्थी नहीं है। तो ये बात याद रखना, दुनिया का। और बस अब हम आपको इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने जा रहे हैं, पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने जा रहे हैं जो मैंने बताया। ये कंप्लीट टॉपिक आपका हो गया। अब मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराने जा रहा हूं, ठीक है ना। ये कंप्लीट टॉपिक आपका मैंने कर दिया। रोज संडे में अब आपको टॉपिक वाइज पढ़ाऊंगा, और ये याद रखना कि अब अगर संडे संडे आप मिस करेंगे तो नुकसान आपका होगा, क्योंकि अगले संडे अगर ब्लड रिलेशन पार्ट वन पढ़ाया तो पार्ट टू मैं अगले संडे पढ़ाऊंगा, क्योंकि ताकि जो लोग रेगुलर हैं उन्हीं को फायदा मिले। बात समझ में आ गई? अब मैं शुरू करने जा रहा हूं प्रीवियस ईयर पेपर, यानी अब आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई। जितने लोग मेरे साथ जुड़े थे, मैं आपको बता दूं कि आप लोगों को मैंने यहां तक बताया है। ये देखो, आप लोगों को इतना कुछ मैंने बताया है। ये देखो, आपको ये बताया ना मैंने, इसके चार पार्ट होते हैं। अफर्मेटिव, यूनिवर्सल अफर्मेटिव ये रहा, यूनिवर्सल नेगेटिव ये रहा, जिनका आपस में कोई संबंध नहीं, ये रहा पर्टिकुलर, और जो मिसलेनियस है उसके सात प्रकार होते हैं। और सातों प्रकार मैं आपको बता दूं कि सातों प्रकार जो मैंने आपको बताया, case one, case two, case three, case four, case five, case six, case seven, वो ये है। तो चले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन शुरू करें। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि हम लोगों ने क्या पढ़ लिया। इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, परेशान नहीं होना। चलो अब हम देख लेते हैं कि आपने कितना सीखा। अब हम देखते हैं कि आपने कितना सीखा। चलें प्रीवियस ईयर पेपर 20 सवाल कराऊंगा प्रीवियस ईयर पेपर के। अब बताओ रगड़ के एकदम सही हो जाएगा कि नहीं? 20 प्रश्न कराऊंगा, 20 प्रश्न कराऊंगा। अब बताओ एकदम रगड़ के सही हो जाएगा कि नहीं? जो पढ़ा है वो रिवाइज कर लिया जाए, क्या कहते हो? जो पढ़ा है वो रिवाइज कर लिया जाए। अब फिर एकदम रगड़ के साफ कर दूंगा। आ जाओ, चलो पहला सवाल ये रहा, और ये रहा आपके पास शार्क है, वेल है, कछुआ है, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? जो आपने पढ़ा है वैसे मेरे को बताओ। शार्क है, वेल है, कछुआ है, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? मतलब एक बार पढ़ लो, पूरा मानव जीवन क्लियर हो जाएगी सर, अब मुझे कोई दिक्कत नहीं आएगी। शार्क है, वेल है, कछुआ है, ये 21 सेकंड में आपको सोचने के लिए दे रहा हूं। बात सही लगेगी तो समर्थन करना कि मेरा कहना सही है या नहीं। अब शार्क, वेल, कछुआ, देखो शार्क एक अलग जानवर है, शार्क एक अलग जानवर है, वेल एक अलग जानवर है और कछुआ एक अलग जानवर है। बताओ ये अलग हो जाएगा कि नहीं? शार्क, वेल और कछुआ, शार्क, वेल और कछुआ तीनों अलग अलग जानवर हैं, तीनों अलग अलग जानवर हैं। अब जल्दी जल्दी रिवाइज कर लो, जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबाओ, अटेंडेंस लगाओ, बताओ मेरी क्लास कैसी लगी और जल्दी जल्दी बताओ, ठीक है। आगे चलते हैं, दूसरा सवाल। दूसरा सवाल है कि नीली आंखों वाली औरतें और डॉक्टर। नीली आंखों वाले अलग बात है, औरतें अलग हैं, डॉक्टर अलग हैं। तो नीली आंखों वाले, औरतें और डॉक्टर, जल्दी से सोचो, जल्दी से सोचो। और ये चीजें मैं बार बार करूं, 20 सवाल कराऊंगा, पूरा मज के एकदम क्लियर हो जाएगा कि लॉजिक। 45 मिनट सुन लो, सारा का सारा टॉपिक क्लियर। अब उसने बोला कि नीली आंखों वाले औरतें और डॉक्टर, तो ये बात याद रखना, दुनिया की हर औरतें नीली आंख की नहीं होती, ये याद रखना। ये है नीली आंख, ब्लू आईज हिप्नोटाइज कर दी है मेनू, है ना, नीली आंख। और दुनिया की हर औरत नीली आंख की नहीं होती, दुनिया में कुछ ही औरतें होती हैं जो नीली आंख की होती हैं, लेकिन कुछ ही नीली आंख वाले डॉक्टर भी होते हैं और कुछ ही नीली आंख औरतें डॉक्टर होती हैं। दुनिया की सारी औरत भी डॉक्टर नहीं होती है, इसलिए दूसरा सही होगा। अब जल्दी जल्दी एक बार बता दो, जो पढ़े हो वो कितना ज्यादा कारगर है। 20 सवाल कराऊंगा, पहले दो साल, दो सवाल, पांच सवाल, दस सवाल गलत करोगे, लेकिन 20 सवाल तक आते आते तक किसी एक बच्चे का भी गलत हो गया ना, तो जो कह दोगे सर हार जाऊंगा। इसीलिए टॉपिक पढ़ाता हूं ताकि एक एक चीज, एक एक चीज क्लियर कर सको। तीसरा सवाल, कीट मक्खियां कुत्ता, कीट मक्खियां कुत्ता, कीट मक्खियां और कुत्ता, कीट मक्खियां और कुत्ता, सही वेन डायग्राम क्या बनेगा? अब तुम मुझे बताओ, दुनिया की हर मक्खी कीट है कि नहीं है, और कुत्ता उससे अलग हो जाएगा। दुनिया की हर कीट मक्खी है कि नहीं है? अगर मैं आपसे बोलूं दुनिया की हर कीट यानी हर सॉरी हर मक्खी कीट है कि नहीं है, अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया की हर मक्खी क्या है, कीट है कि नहीं है, बोले हाँ सर ये कीड़े में आती है, हर कीट है, लेकिन कुत्ता क्या है, एक अलग जानवर है। अब बताओ, मैं कह रहा हूं कि अभी देखो तीन सवाल है, हो सकता है तुमने दो गलत कर दिए हो, हो सकता है तीन गलत कर दिए हो, लेकिन अभी एक ना पैटर्न दिमाग में क्लियर हो रहा है। अच्छा हाँ सर, अब थोड़ा थोड़ा मेरे को समझ में आ रहा है, ओ हो हो हो, अच्छा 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 अच्छा। अब जूझोगे नहीं ना तो हम ऐसे गोद में तो लेंगे नहीं कि जरा धीरे से रो मेरे लालना, तेरे रोने में बड़ी आवाज है। हम भी, हम आपको अब 20 सवाल कराएंगे, शुरू के 5 सवाल तक जूझोगे, अरे सर मेरा गलत हो जा, अरे मेरा सही हो जा रहा है, और जब 20वें सवाल तक पहुंचेंगे, ओ हो अब नहीं होगा गलत, यही चीज तो नहीं समझ में आ रही थी। इस तरीके से अपने आप को मॉड्यूलेट करना पड़ता है, समझना पड़ता है, ठीक है ना। और जो जूझेगा नहीं तो हम घर में घुस के थोड़ी ना पढ़ाएंगे कि भैया देख लो ऐसे होगा। गौरैया पक्षी चूहिया, गौरैया पक्षी चूहिया, अब ये गलत होगा, अब ये गलत होगा क्या? गौरैया पक्षी चूहिया गलत होना चाहिए? मेरी बात अगर सही लगे तो समर्थन करा लो, मैं चुप चुप, एकदम चुप, एकदम चुप। अब गलत हो जाए तो मैं जानू, एक सिंगल बच्चे का गलत हो जाए, हंसी मजाक में मुझे टीज करने के चक्कर में आप लोग गलत दो तो बात अलग है, वरना एक सिंगल बच्चे का गलत हो जाएगा तो जो कह दोगे सर हार जाऊंगा। इसलिए मैं बोलता हूं कि सुन लो टॉपिक वाइज, जब रोज संडे पढ़ा रहा हूं तो। गौरैया पक्षी चूहिया, तो एक बार याद रखना, अगर दुनिया की हर गौरैया पक्षी में आती है, हर गौरैया जो है वो पक्षी में आती है, ये बात याद रखना, दुनिया की हर गौरैया पक्षी में आती है। और ये क्या हो गया, चूहिया हो गया, जिनका इन दोनों से कोई मतलब नहीं है। अब बताओ, अब मुझे बताओ, बोलो, सहमत हो मेरी बात से? सहमत हो मेरी बात से? आगे चलते, दो सेकंड इनको हटा दिए, ज्यादा परेशान है। चलो इसका आंसर बताओ। पर्वत जंगल पृथ्वी, पर्वत जंगल पृथ्वी, जल्दी से सोचो, पर्वत जंगल पृथ्वी। मैं बार बार कहता हूं कि, कि चीजों से भागो मत, जितना सोचोगे। सर पंजाब हरियाणा चंडीगढ़ के किस में आएगा? टाइटेनिक वीडियो, सच में तुम्हारी बुद्धि भी फिर टाइटेनिक वाली है मेरे दोस्त। अगर हमसे ये पूछ रहे हो कि, कि कौन कौन सा ऐसा एग्जाम है जिसमें वेन डायग्राम नहीं आता है, मुझे कोई एक ऐसा सिंगल एग्जाम बताओ। कम से कम बुद्धि तो टाइटेनिक वाली मत बनाओ यार। अब दुनिया में बताओ कि कौन सा ऐसा पेपर है जिसमें लॉजिकल वेन डायग्राम नहीं आता। दुनिया में छोटे से छोटा SSC GD से लेकर चाहे यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आईएएसपीसीएस का प्रिपरेशन कर रहे हो, हर जगह लॉजिकल वेन डायग्राम आता है, हर जगह लॉजिकल वेन डायग्राम आता है। अब ये याद रखना, अब ये है पर्वत, ये भी जंगल में होता है, और ये है सॉरी ये ये सॉरी पर्वत और जंगल, ये दोनों के दोनों किस, किसमें होते हैं? ये दोनों के दोनों पृथ्वी पे हैं, ये दोनों के दोनों पृथ्वी पर है। बोलो हाँ या ना? अब पांच सवाल कराया, थोड़ा सा अच्छा महसूस हो रहा है? पांच सवाल कराया, थोड़ा सा अच्छा महसूस हो रहा है? और आगे आओ, बात सही लगेगा तो समर्थन करना कि मेरा कहना सही है कि नहीं। सब्जी आलू गोभी, सब्जी आलू और गोभी, बताना सही वेन डायग्राम क्या है। सब्जी आलू और गोभी, अब गलत करो, कर दो गलत, अब नहीं होगा गलत। मैंने बोला ना कि पहले सवाल में अरे सर गलत हो गया, दूसरा सवाल अरे यार सर फिर गलत हो गया, तीसरा सवाल सर सही हो ही नहीं रहा। अब गलती नहीं हो रहा है सर, अब सब सही हो रहा है। क्यों? अब एक पैटर्न समझ में आ गया, अब समझ में आ गया कि गुरुजी क्या हो रहा है। विकास, मिताली, साहिल, प्रशांत, श्री, मोहम्मद साहिद साहब, अंकुर, प्रिया, ज्योति, नीतीश, गोपाल। अब मेरी बात सुनो, जैसे ये बताओ गोभी बेटा जी, आज ही मैंने सुबह सब्जी बनाई थी, है ना? हाँ मैडम आपके घर पे है नहीं, इस वजह से थोड़ा सा अब हम ही बनाते हैं। आज ही गोभी की सब्जी बनाई थी, आलू, ये दोनों सब्जी है और ये दोनों के दोनों सब्जी है। बताओ ना समझ में आए तो बताओ।
बोलो, सहमत सहमत होगी नहीं मेरी बात से? तो सुनोगे नहीं तो कहां से बताएं, घर में बैठ के बताएं? सुनना पड़ेगा मेरे लाल, सुनना पड़ेगा। मेज कुर्सी फर्नीचर, अभी बताओ, मेज कुर्सी फर्नीचर, अब गलत होगा? अब गलत होगा? आओ करो गलत अब, लेकिन बस मुझे टीज करने के लिए गलत करो तो मैं नहीं जानता। एक बच्चे का अगर गलत हो गया तो ये मार्कर रख दूंगा, कसम से बता रहा हूं। अगर मेरी बात जस्टिफाइड लगे तो मुझे बताना कि मेरा कहना सही है कि नहीं। अगर मैंने कहा मेज कुर्सी फर्नीचर की बात करूं तो ये मेज है, मैं बात करूं ये कुर्सी है, और ये दोनों के दोनों, दोनों के दोनों फर्नीचर में आते हैं, दोनों के दोनों फर्नीचर में आते हैं। फॉर्च्यूनर नहीं बेटा, जल्दी समय आएगा फॉर्च्यूनर खरीदोगे। ये दोनों के दोनों किस में आते हैं? फर्नीचर में आते हैं। अभी तो किसी का गलत नहीं हुआ, अभी तो किसी का गलत नहीं हुआ, कहां गए सारे के सारे? मैं बार बार कह रहा हूं बेटा जी, सातवां को बीस सवाल कराऊंगा, चाहे जो हो जाए, बीस सवाल कराऊंगा, सप्ताह दिन साल, बीस सवाल कराऊंगा, मेरी जिम्मेदारी है। सप्ताह दिन और साल, सप्ताह दिन और साल। जल्दी से अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो यार। सप्ताह दिन और साल, यूनिवर्सल अफर्मेटिव बन गया क्या ये? अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो अगर लॉजिकल वेन डायग्राम समझ में आ गया तो। अब मेरे ऊपर नहीं, मेरी वजह से नहीं, तुमको सौगंध है अपने गुरुजी को, अगर मुझे इतनी मोहब्बत करते हो, अगर रूह में वेन डायग्राम घुसा है, समझ में आया है, तो एक बार लव you sir बोलो कि हाँ सर क्लियर हो गया। मेरी वजह से नहीं कि सर हाँ आपके मान के रखने के चक्कर में बोल दे। सारा दिन बताओ सप्ताह में होता है कि नहीं? दिन मिलके सप्ताह बनता है कि नहीं? दिन मिलके सप्ताह में बनता है कि नहीं? और सप्ताह मिलके साल बनता है कि नहीं है? इसी को यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं, इसी को यूनिवर्सल अफर्मेटिव कहते हैं। बोलो ना एक बार, सहमत हो कि नहीं मेरी बात से? <coughs> सहमत हो कि नहीं मेरी बात से? वाह रे मेरे लाल, पहली बार ऐसा हुआ होगा कि देखो ये है चैट रेट आप लोगों का। आज तो ये चैट रेट कम से कम मैं अपने इंस्टाग्राम पे शेयर करूंगा कि पहली बार ऐसा होगा कि किसी टीचर का ये चैट रेट होगा जहां पांच हजार लोग लगातार आंसर कर रहे हैं। ये जरा देखो चैट रेट देखो, तुम लोग खुद देखो, कम अड़तालीस सौ लोग चैट कर रहे हैं। ये मुझे बड़ा अच्छा लगा देख के। अब जल्दी से सोचो, न्यायाधीश चोर अपराधी, तो बोले सर ये तो आप ही ने बताया था। दुनिया का हर चोर अपराधी है, दुनिया का हर चोर अपराधी है। तुम लोगों को मजा आ रही है सॉल्व करने में। दुनिया का हर चोर अपराधी है, और अगर न्यायाधीश की बात करूं तो ये हो गया न्यायाधीश, ये क्या हो गया? न्यायाधीश हो गया, याद रखना। तो दुनिया का हर चोर अपराधी है, लेकिन ना चोर न्यायाधीश है ना अपराधी न्यायाधीश है, इन दोनों से न्यायाधीश का कोई लेना देना नहीं है, इसलिए चौथा सही हो जाएगा। बताओ सहमत हो मेरी बात से? बताओ सहमत हो मेरी बात से, हां या ना? आगे चलते हैं, इसका आंसर बताओ। पति पत्नी परिवार, पति पत्नी परिवार, आराम से सोच लो, पति पत्नी परिवार। अब मैं बार बार कराऊं, बीस प्रश्न कराऊंगा बेटा, दिल खुश कर दूंगा तुम्हारा। पहले आंसर करो तो सही, बात सही लगेगा तो समर्थन करना ट्राई करो, गलत फलत कुछ भी करो, लेकिन एक बार आंसर करो तो सही।
सोचो जरा सा, अगर मैंने आपसे बोला पति पत्नी और परिवार, तो क्या होता है? पति और पत्नी दोनों एक अलग अलग भूमिका में रहते हैं। यह है पत्नी और यह है पति, है ना? ये कौन है? पति है। और ये पति पत्नी दोनों के दोनों किसमें है? एक परिवार में है। आशा करते हैं सहमत। अब देखो, अब किसी का गलत क्यों नहीं हो रहा है यार? अब किसी का गलत क्यों नहीं हो रहा है? तुम ही लोग तो बोल रहे थे कि सर मुझसे नहीं होता, सर मैं पढ़ने में बहुत कमजोर हूं, सर हाई स्कूल में नकर माला था, सर इंटर में मैंने ये कर लिया था, सर अभी कैसे सही हो रहा है? मुझे एक बार अपनी जिंदगी में मौका दे दो, एक बार दे दो। अगर तुम ही से ना कबूलवा लिया ना कि अरे यार मैं उतना गधा नहीं हूं जितना मैं खुद को समझता हूं, ये मैं कबूलवा लूंगा तुम्हारे मुंह से। मुझे एक चांस अपनी जिंदगी में दे दो बस, एक बार। जितने लोग मेरे साथ जुड़ते हो। ग्यारहवां सवाल, अब बताओ, मैंने बोला था ना कि आते आते तक मेरे 20 सवाल तक आते आते तक तुम ये कह दोगे कि सर मजा आ गया, दिल खुश हो गया। मुझे अपनी लाइफ में एक चांस दे दो। लेकिन मैं आप सभी से निवेदन करता हूं कि बेटा जी एज ए टीचर मैं बोल रहा हूं, हाथ जोड़ के निवेदन कर रहा हूं, गलत सलत कुछ भी करो लेकिन आंसर करो, गलत सलत कुछ भी करो लेकिन आंसर करो। अब देखो, जैसे मैंने आपसे बोला कि आंसर क्या होगा, वर्ग है, आयत है, बहुभुज है। अब जरा समझ लेना, वर्ग, आयत और बहुभुज की अगर हम बात करें तो ये दोनों वर्ग किसके अंदर है, बहुभुज किसके अंदर है, सब एक के अंदर, एक के अंदर एक है। चलो क्लियर हो गया, आगे चलते हैं। 10 में से 8 लोगों का सही है, 10 में से 9, 10 में से 10, 10 में से 3, 10 में से 7। थोड़ा सा टाइम लगेगा, हाँ, थोड़ा सा, दो, थोड़ा बस इसी के बाद मैं आप छोड़ दूंगा सर।
थोड़ा लंबा लगेगा। चलो मैं दूसरी लेता हूँ। नहीं नहीं, मैं दूसरी स्टूडियो लेता हूँ।
अब जल्दी से सोचो, आप सोचो ना, बस कार वाहन, बस कार वाहन। अब जल्दी जल्दी बता दो, बस कार वाहन, ये बस है, ये कार है, ये वाहन है। आगे चलते हैं, अब थोड़ा जल्दी जल्दी कर लेते हैं। चिंता बुद्धि स्नान घर, चिंता बुद्धि स्नान घर, चिंता बुद्धि स्नान घर, चिंता बुद्धि स्नान घर। थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं। चलो 11 से 20, 11 से 20, पूरे 20 में बताना किसके कितने मार्क्स आए, पूरा पूरा बताना, ये याद रखना। तो अगर मैंने आपसे बोला चिंता बुद्धि स्नान घर, तो ये चिंता है, ये बुद्धि है, ये स्नान घर है। चिंता बुद्धि स्नान घर, ये चिंता एक अलग चीज है, एंजाइटी डिप्रेशन ये है, और बुद्धि यानी मेंटल लेवल या बुद्धिमत्ता जो होती है ना, और सॉरी स्मार्टनेस, और ये क्या है स्नान घर, तीनों अलग अलग है, इनका आपस में कोई रिलेशन नहीं है। बोलो यार बेटा ट्राई करो ना, गलत सलत कुछ भी करो लेकिन आंसर करो। अब बताओ पहले से अच्छा महसूस कर रहे हो कि नहीं? मैं आपसे बार बार कहता हूं, जो लोग हैं एक बार, ये जैसे अभी संडे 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 तुमको एक हफ्ते इंतजार करना पड़ेगा, 6 दिन, जबकि मैं टॉपिक पढ़ाऊं, एक बार SSC GD Mahapack Y272 coupon code लगा के ले लो। अड्डा में, अड्डा 24/7 में कभी भी कोई नोट्स खरीदना, आज या आज से 50 साल बाद Y272 coupon code लगाना, तुम पक्का मेरी फोटो एक बार जरूर बड़े भाई के नाते माथे पे एक बार कहोगे कि सर आपने दिल खुश कर दिया। घर बिस्तर स्नान घर, घर बिस्तर स्नान घर। अब मुझे एक बात बताओ कि जो बिस्तर होता है, स्नान घर होता है, दोनों घर के अंदर होता है कि नहीं? बिस्तर कहां होता है? बोले सर घर के अंदर होता है। स्नान घर कहां होता है?
स्नान घर कहां होता है? बोले सर घर के, स्नान घर कहां होता है? घर के अंदर होता है। बोलो बात सही है कि नहीं? चौदह हो गया, सहमत हो मेरी बात से? स्तनपाई गाय और कौआ, स्तनपाई गाय और कौआ जो अंडा देते हैं वो मैमल्स नहीं होते। जो अंडा देते हैं उनमें स्तन नहीं पाया जाता। जो अपने बच्चों को दूध पिला सकते हैं, जो अपने बच्चों को दूध पिलाने की हिम्मत रखते हैं, जैसे गाय, भैंस, बिल्ली, जो सीधे बच्चे को जन्म देते हैं, अंडा नहीं देते। अंडा देने वाले कोई भी पशु पक्षी कुछ भी हो, वो क्या नहीं हो सकते, कभी भी स्तनपाई नहीं हो सकते। तो ये बात याद रखना, दुनिया की हर गाय स्तनपाई है, दुनिया की हर गाय मैमल है, हर गाय स्तनपाई है जो अपने बच्चों को दूध पिलाती है, स्तनपाई है। लेकिन कौआ अंडा देता है, कौआ अंडा देता है, यानी अलग हो जाएगा। हाथी भेड़िए जानवर, हाथी भेड़िए जानवर, किसी को तकलीफ हो आ जाओ, किसी को तकलीफ हो आ जाओ कि सर मुझे नहीं समझ में आता। बीस प्रश्न तक अगर तुम्हारा दिल ना खुश कर दिया तो मेरा नाम अतुल अवस्थी नहीं। और आज के बाद कभी नहीं कहोगे कि सर Logical Venn Diagram में दिक्कत है। तो उसने क्या बोला, हाथी भेड़िया जानवर, ये हाथी भेड़िया, ये हाथी है भेड़िया, ये दोनों के दोनों जानवर है। हाथी और भेड़िया का आपस में कोई रिलेशन नहीं। ये हाथी है, हाथी एक अलग जानवर है, भेड़िया एक अलग जानवर है, जिनका आपस में कोई, लेकिन ये दोनों के दोनों जानवर हैं, ये दोनों के दोनों जानवर हैं, ये दोनों के दोनों जानवर हैं। आगे चलते हैं। धातु लोहा क्लोरीन, धातु लोहा क्लोरीन, जल्दी से सोचो, गलत सलत कुछ भी करो लेकिन आंसर करो, गलत सलत कुछ भी करो लेकिन आंसर करो। एक बार अंगूठे वाला बटन दबा के अटेंडेंस लगा दो अगर बात सही लगे तो। अगर उसने बोला धातु लोहा क्लोरीन, तो ये याद रखना कि लोहा क्या है, बार बार कहता हूं, लोहा क्या एक धातु है, लोहा क्या है धातु है, लोहा क्या है एलिमेंट है, लोहा क्या है धातु है, लोहा क्या है धातु है। क्लोरीन क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा, क्लोरीन क्या हो जाएगा अलग हो जाएगा। बताओ सत्रह सवाल कराया कैसा लग रहा है, पहले बताओ ना, एक्सपीरियंस शेयर करो ना, कैसा लग रहा है। सत्रह सवाल कराया कैसा लग रहा है, सत्रह सवाल कराया कैसा लग रहा है। अठारहवां सवाल, सरसों जौ आलू, सरसों जौ आलू, जल्दी से बताओ, सरसों जौ आलू, एक बार मुझे बताओ ना। इसीलिए छह दिन रगड़ के कराऊंगा previous year paper detail solution के साथ, बीस सवाल एकदम छान घोट के खत्म करेंगे। हर संडे प्रीवियस, ओ हर संडे टॉपिक। और कितने टॉपिक मेरे पास है ये है, blood relation, distance direction, order ranking, sitting arrangement, syllogism, सब ऐसे, और बाकी सब तो लपक झांगड़ू टाइप के होंगे, वो सब एकदम छान घोट के ऐसे पिला दूंगा। लेकिन सिक्वेंशियल चाहिए तो एक बार टॉपिक वाइज एक बार आठ सौ निन्यानवे मेरे कहने पे खर्च कर दो, दिल खुश हो जाएगा कि सर आपने सच में पहली बार ऐसे नोट्स का कलेक्शन देखा है। सरसों जौ आलू, भैया एक बार बताओ ना, सारे लोग बताओ, सरसों जौ आलू, तो सरसों एक अलग चीज है, सरसों एक अलग चीज है यार। सारे लोग कमेंट करो, बस अभी मैं थोड़ी देर बाद चला जाऊंगा तुम्हारी आंखों के सामने से, लेकिन कम से कम देख तो लो, थोड़ी देर बाद मैं नहीं रहूंगा तुम्हारे आंखों के सामने, मैं फिर आठ बजे के लिए आऊंगा, फिर आठ बजे मैं आ जाऊंगा। लेकिन मेरी बात सही लगे तो बताओ, तीनों अलग अलग हैं, तीनों अलग अलग हैं, सहमत हो मेरी बात से? सहमत हो मेरे? सारे लोग आंसर करो यार, मैं अब लास्ट के दो क्वेश्चन और बचे हैं तो सारे लोग कम से कम आंसर करो यार।
सारे लोग आंसर करो यार, बात अगर सही लगेगा तो समर्थन करना कि मेरा कहना सही है कि नहीं। गलत, औरत माता विधवा, जल्दी से बताओ, औरत माता विधवा मैंने बताया है, गलत नहीं करना यार, गलत नहीं करना। अगला टॉपिक नहीं बताऊंगा, नहीं तो उसी सोच के आओगे ना, सब सरप्राइज है बेटा, संडे सरप्राइज, संडे सरप्राइज याद रखना, ये बताऊंगा थोड़ी ना, संडे सरप्राइज टॉपिक शुरू करूंगा। अब बताओ, दुनिया की हर औरत, हर माता औरत होती है, दुनिया की हर माता औरत होती है, दुनिया की हर माता औरत होती है, लेकिन सारी औरतें विधवा नहीं होती या सारी माएं विधवा नहीं। दुनिया की कुछ माताएं या कुछ औरत क्या होती हैं, विधवा होती हैं, विधवा होती हैं। बताओ याद रहेगा कि भूल जाओगे? बताओ याद रहेगा कि भूल जाओगे? याद रहेगा, याद रहेगा, ये बात याद रखना। आगे चलते हैं, लेखक शिक्षक आदमी, बीसवां सवाल, किसके कितने आंसर आए मुझे एक बार जरूर बताना। अपना अपना आंसर शेयर करो, अपना अपना आंसर शेयर करो, किसके किसके कितने आंसर आए, जल्दी जल्दी अपना अपना आंसर शेयर करो। हाँ सर जी, आदेश, ठीक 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 महाराज, ठीक ठीक, पक्का पक्का, ठीक है। तो अब ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब मेरी बात बहुत गौर से सुनना, पूछो क्या सबको समझ में आ गया तो अपने अपने स्कोर बताओ ना। अगर बोला ले, लेखक शिक्षक आदमी, <laughs> अरे कभी किसी भैंस को देखे हो कि कह रही है it's now my tuition time, कभी किसी भैंस ने कहा वो मैं जा रही हूं वो ट्यूशन पढ़ाने, कहीं बकरी ने कहा हो कि नहीं अभी मुझे ए, कुछ लेख लिखने जाना है, इस लेख को इस बकरी ने लिखा है, कभी ऐसा सुना है? तो ये बात याद रखना कि अगर लेखक शिक्षक हो तो अब देखो आदमी, ये तो खैर गलत बात है, ये ऐसा नहीं हो सकता। आप ऐसे इस डायग्राम, इसका थोड़ा सा मिसप्रिंट है, दुनिया के कुछ लेखक क्या होंगे, दुनिया के कुछ लेखक क्या होंगे, शिक्षक होंगे। दुनिया के सारे लेखक शिक्षक नहीं होते हैं, और ये सब के सब किसके अंदर आ जाएंगे, आदमी के अंदर आ जाएंगे, ये सब आदमी होते हैं। थोड़ा सा मिसप्रिंट है, इसको थोड़ा मिसप्रिंट है, ये बात याद रखना, थोड़ा मिसप्रिंट है। ये ऐसा डायग्राम बनेगा, ये ऐसा डायग्राम। अपना अपना स्कोर बताओ ना एक बार, सारे लोग अपना एक बार अटेंडेंस लगा दो यार, मुझे अप्रिशिएट करना है। अगर लगता है कि अतुल सर ने आज मेहनत अच्छी की, और जो मुझे नहीं भी पसंद करते हो, मेरी मेहनत को एक बार दस में से जरूर नंबर देना कि मैं तुम्हारे लिए जो मेहनत करता हूं वो कितना लाजमी है। और रीजनिंग जैसे सब्जेक्ट को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इसको लाल करना, इसको पीला कलर करना, इसको ये सब अगर करके इंटरेस्टिंग बनाना ताकि तुम पढ़ो। अगर मेरी मेहनत सही लगती है तो मुझे बताना। और एक बार मैं कहता हूं, अगर ये सारी पीडीएफ चाहिए आपको, सारा का सारा मेरा टॉपिक वाइज सीक्वेंशियल चाहिए, पूरा एक एक हफ्ता इंतजार नहीं कर सकते हो, तो एक बार मेरे कहने पे मुझे एक बार अपनी जिंदगी में मौका दे दो पढ़ाने का, एक बार मौका मांग रहा हूं, और सिर्फ SSC GD Maha Pack ले लो, मेरे ऊपर छोड़ दो। तुम कहोगे कि अतुल सर आपने दिल खुश कर दिया, मेरे कहने पे बस तुम एक बार adda247.com visit कर लो, ये मान लो कि अतुल सर को गुरु दक्षिणा दे दी आठ सौ निन्यानवे रुपए, तुम्हारा उससे ज्यादा पेट्रोल डला लेते हो, उससे ज्यादा कुछ you, use कर लेते हो। एक बार ये मान लो कि चलो अतुल अवस्थी सर को गुरु दक्षिणा दे दी, और एक बार मुझे मौका दे दो कि मैं तुम्हारी जिंदगी में आऊं और तुमको यह एहसास दिलाऊं कि तुम इतने भी बेवकूफ नहीं हो जितना तुमने खुद को बना रखा है। बस एक बार adda twenty four seven dot com चले जाओ, ऑल कोर्सेज चले जाओ, एसएससी चले जाओ और SSC GD चले जाओ, ठीक है ना। और आ, कल मैं ऐसे तुम लोगों का कमेंट देखना चाहता हूं, जो ये मेरा सबसे प्यारा कमेंट वाला शो होता है ना, मैं सबसे, मुझे एक बार अपने बारे में चाहे thank you ही लिखना, लेकिन मेरे कमेंट बॉक्स में लिखना जरूर जब मेरी क्लास खत्म हो जाए। तो इस तरीके से सबसे प्यारा कमेंट मैं तुम्हारा पूरा हिंदुस्तान को दिखाऊंगा, और तुम्हारे जितने लोग मुझे कमेंट करेंगे उन सबका कमेंट मैं पूरे हिंदुस्तान को दिखाऊंगा। कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि मेरी क्लास कैसी लगी। तो आपसे मैं कह रहा हूं कि एक बार ये जरूर परचेज कर लेना, Adda twenty four seven dot com, Adda twenty four seven dot com पर जाके एक बार Adda twenty four seven dot com all courses SSC पे चले जाओ, SSC GD पे चले जाओ। और एक बार मैं कह रहा हूं तुम केवल SSC GD Maha Pack ले लो, मेरे ऊपर छोड़ दो। ये SSC GD Maha Pack ये ले लो, और ये जितने वी टू पॉइंट इसी के अंदर है, SSC GD Maha Pack लेके मेरे ऊपर छोड़ दो। कूपन कोड तुमको लगाना है, गलत मत लगाना, पीडीएफ सब मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, वाई टू सेवन टू और अप्लाई कर देना। जैसे वाई टू सेवन टू अप्लाई करोगे नौ सौ उन्नीस का हुआ, नौ सौ उन्नीस का हुआ। और ये जितने लोग मेरे टेलीग्राम पे, मेरे इंस्टाग्राम पे, मेरे पर्सनल सोशल नेटवर्किंग साइट पे, हर जगह बच्चे डिमांड करते हैं सर कल ये टॉपिक होना चाहिए, कल ये टॉपिक होना चाहिए। इसलिए मैं संडे सरप्राइज रखता हूं। जितनी ज्यादा डिमांड आती है अगले संडे के लिए कि सर अगले संडे ये टॉपिक होना चाहिए, जो सबसे ज्यादा डिमांड में टॉपिक होता है वही टॉपिक मैं संडे को लेकर आता हूं, लेकिन बताता नहीं हूं कि क्या लेकर आऊंगा। तो इसे याद रखना, कूपन कोड गलत मत लगाना। इसको खरीदने के लिए आप सभी को कूपन कोड इस्तेमाल करना है वाई टू सेवन टू। आप सभी को कूपन कोड इस्तेमाल करना है Y two seven two, Y दो सात दो। ये आठ सौ निन्यानवे का हो जाएगा, ये आठ सौ निन्यानवे रुपए का हो जाएगा। और ये देखो दो हज़ार तीन सौ तेरह रिकॉर्डेड वीडियो, टॉपिक वाइज पूरा लिस्ट बनी है, पूरी लिस्ट मिल जाएगी, पूरी लिस्ट वीडियो, पूरे जीएस की पूरी टॉपिक वाइज, पूरा करंट अफेयर टॉपिक वाइज, पूरा स्टैटिक जी के टॉपिक वाइज, सब कुछ पूरी दो हज़ार तीन सौ तेरह नंबर ऑफ वीडियो है। ये नंबर ऑफ वीडियो है, ये याद रखना। एक सौ अस्सी किताबें मिल जाएंगी हिंदी और इंग्लिश। तो एक बार मैं कह रहा हूं मेरे कहने पे तीन हजार दो सौ छह टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, जिसमें टॉपिक भी होगा, टॉपिक वाइज अलग होगा, टॉपिक वाइज अलग होगा, और ये याद रखना टॉपिक वाइज टेस्ट अलग होगा और पीवाईक्यू अलग होगा। दूसरी बात, पांच सौ घंटे की लाइव क्लास होगी, पांच सौ घंटे की लाइव क्लास होगी, लेकिन कूपन कोड वाई टू सेवन टू। और एक बार मेरे कहने पे मान लो कि चलो अतुल अवस्थी को आठ सौ निन्यानवे रुपए दक्षिणा दे दी, लेकिन आठ सौ निन्यानवे के बाद अगर तुम ये कह दिए कि सर कसम से आपने दिल खुश कर दिया, बेहतरीन दिल खुश कर दिया, तो मुझे बताना। लेकिन एक बार अंगूठे वाला बटन दबा के लाइक जरूर कर देना और मुझे बताना कि मेरी क्लास कैसी लगी। मुझे एक बार लाइक तो चाहिए ही चाहिए। और मेरे साथ संडे को टॉपिक पढ़ के कैसा लगता है, पूरे छह दिन किसको किसको टॉपिक का इंतजार रहेगा। रोज शाम को छह बजे मैं प्रीवियस ईयर पेपर पढ़ाता हूं, रात आठ बजे आज संज्ञा पढ़ाऊंगा। आज रात आठ बजे कितने लोग आओगे? रात आठ बजे आज संज्ञा पढ़ाऊंगा। अपना नाम भूल जाओगे, लेकिन अगर संज्ञा भूल गए तो अतुल अवस्थी उस दिन से पढ़ाना बंद कर देंगे।
आज रात आठ बजे पढ़ाऊंगा, रात आठ बजे। लेकिन अगर ये सारी चीजें मेरे साथ पढ़ना चाहते हो, सिर्फ एक बार आठ सौ निन्यानवे खर्च करके महापैक ले लो। तो जैसे दामाद की इज्जत नहीं होती, चाहे टेस्ट सीरीज जितना लगाओ खत्म ही नहीं होगा। रिकॉर्डेड वीडियो पुराने जितने हम आठ दस बैच पढ़ा चुके हैं वो सारे के सारे फ्री, जीएस के भी, मैथ्स के भी, रीजनिंग के भी, सब कुछ। और आगे जितना हम बैच पढ़ाएंगे पूरे बारह महीने, जितने नए बैच बनाएंगे सारे फ्री, सारी टेस्ट फ्री, सारी किताबें फ्री। और क्या चाहिए? तो एक बार मुझे अपनी लाइफ में मौका दे दो, Y two seven two coupon code लगा के SSC GD Mahapack ले लो और बाकी सब मेरे ऊपर छोड़ दो। तो मेरी क्लास कैसी लगी मुझे एक बार जरूर बताना, जाते आते एक बार लाइक जरूर कर देना, तो आज की अटेंडेंस हो जाएगी। और आठ बजे आओगे ये बता देना यस सर कि सर हम आठ बजे आएंगे, और मेरे कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर छोड़ के जाना। ये तो अभी चैट बॉक्स है, जब मेरा वीडियो खत्म हो जाएगा तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर छोड़ के जाना कि मेरी क्लास कैसी लगती है, हर संडे टॉपिक वाइज पढ़ा के मैंने कितना अच्छा किया। और इसे आज रात बारह बजे से पहले खरीद लेना। कूपन कोड कभी गलत मत लगाना अगर मैक्सिमम डिस्काउंट चाहते हो तो। कूपन कोड हमेशा यही होना चाहिए जब तक अड्डा में हो, वाई टू सेवन टू ही होना चाहिए। तो क्लास मेरी कैसी लगी मुझे एक बार जरूर बताना, कमेंट बॉक्स में मेंशन करना कि मेरे साथ समय बिता के कैसा लगता है। थैंक यू सो मच। मस्त रहो, खुश रहो, सलामत रहो, माता रानी सद्बुद्धि दे। और रात आठ बजे अभी फिर मिलूंगा, रात आठ बजे संज्ञा लेकर आ रहा हूं। दिल खुश हो जाए तो मुझे जरूर बताना। Thank you so much.